हेलो दोस्तों, SEBI के द्वारा एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया है, जहां पर एक rating agency को ही कह दिया गया है कि आपको अगले छह महीनों के अंदर जो आपका जो बिजनेस है उसको बंद कर देना होगा। ये मैं आपको लाइव दिखा रहा हूं, ये SEBI का नोटिफिकेशन आया है और जो rating agency है उसका नाम है brickwork rating India private limited. ये october 6 का latest SEBI के द्वारा ये नोटिफिकेशन आया हुआ है brickworks के ऊपर, जहां पर SEBI ने पास्ट में कुछ ऑब्जर्वेशन किए हुए थे उनके बिजनेस को लेकर, तो उसके बारे में भी मैं आपको समझाता हूं। जैसे ये, ये डेटा है। अब जब rating agency का काम क्या होता है कि किसी ने भी एनसीडी ली है या फिर बैंक लोन ली है या किसी भी तरह का अगर डेट लिया हुआ है तो उसकी क्या स्थिति है। समझ लीजिए ट्रिपल ए की रेटिंग होती है, मतलब कि कंपनी के पास क्षमता है उसका पेमेंट कर देने की, और फिर नीचे होती रहती है रेटिंग, फिर ट्रिपल ए से डबल ए, फिर ए, फिर ट्रिपल बी, ऐसे करके। फिर अगर समझ लीजिए बी की रेटिंग है, सी की रेटिंग है, तो फिर आपको आप समझ सकते हैं कि रिस्क जो है वो ज्यादा यहां पर बढ़ रहा है। तो जैसे तो भूषण स्टील का एनसीडीज था, उसको रिकॉग्नाइज करने में, क्योंकि डिफॉल्ट उन्होंने किया था, उसको रिकॉग्नाइज करने में डिले हो गया। अब देखिए, समझ लीजिए किसी ने अगर इन्वेस्ट किया होगा, सिमिलरली देखिए डिफॉल्ट जैसे गायत्री प्रोजेक्ट्स है, उनका एनसीडी था, उसको उन्होंने डाउनग्रेड करने में उनका फेलियर रहा। ये सब तो कुछ ऑब्जर्वेशन ही है जो SEBI के द्वारा आई है। अब समझ लीजिए आपने लेट से गायत्री प्रोजेक्ट्स का स्टॉक लिया होगा या भूषण स्टील का लिया होगा, तो और आपको इंफॉर्मेशन भी नहीं होगी, आपको लग रहा होगा कि नहीं ठीक है, डेट सब कुछ बराबर है, सब कुछ ठीक है, लेकिन अचानक एक रात को ऐसे न्यूज आ जाएगी कि कंपनी ने तो डिफॉल्ट कर दिया है, तो बहुत बड़ा आपको भी स्ट्रेस हो सकता है। जैसे मैं आपको गायत्री प्रोजेक्ट्स के बारे में यहाँ पर डेटा दिखा रहा हूं, ये देखिए, ये बीएसई में ये गायत्री प्रोजेक्ट्स का ये लॉन्ग टर्म का मैं डेटा लाया हूं, 2012 से है। देखिए एक टाइम में शेयर 200, 202 के ऊपर भी ट्रेड कर रहा था 2017-18 इस समय की बात है। और अभी आप देखेंगे, अभी, अभी आप देखिए टेन रुपीज एटी पैसा, मतलब एक बहुत ही सिग्निफिकेंट जो है इन्वेस्टर की वेल्थ जो है वो डिस्ट्रॉय हुई है। तो कंपनी जो भी, जो भी प्रॉब्लम हो सकती है कंपनी की, लेकिन अगर इन्वेस्टर्स को सही इंफॉर्मेशन मिल गई होती तो शायद इतना बड़ा लॉस नहीं होता। तो अभी SEBI बहुत ही एग्रेसिव आ रहे हैं और इसके अलावा ये सब तो कंपनियां हैं, उसके अलावा ही उन्होंने जैसे एनसीडी डायमंड पावर है, फिर ग्रेट ईस्टर्न एनर्जी, फिर एजल कॉर्पोरेट, इन सब के भी जो एनसीडीज हैं वहाँ पर भी उन्होंने ये सब ऑब्जर्वेशंस यहाँ पर किए हुए हैं। और अभी फाइनल में ये कहा है कि पूरा बिजनेस को वाइंड आउट कर देना है, वाइंड अप कर देना है आपको छः महीने के अंदर। मतलब ये october छः को ये ऑर्डर आया है, छः महीने के अंदर आपको जो भी बिजनेस है आपका इंडिया से अभी, मतलब अभी आप बिजनेस नहीं कर सकते। अब इंडिया में क्रेडिट rating agency बहुत कम है, कुछ लिस्टेड नाम है जैसे क्रिसिल है, केयर है, फिर इकरा एक नाम है, फिर ब्रिकवर्क का भी नाम आता था। लेकिन ये इवेंट होने के बाद से ऑलरेडी कम प्लेयर्स हैं, एक और प्लेयर यहाँ पर कम हो रहा है। बट यस, इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी यह है कि एक सभी के लिए एक वार्निंग सिग्नल भी जाएगा। अगर आपने रेटिंग अच्छी दे दी है और कल जाके कंपनी डिफॉल्ट कर देती है तो फिर SEBI यहाँ पर चुप नहीं बैठेगा और SEBI एक्शन यहाँ पर लेंगे। सिमिलरली यहाँ पर कुछ डिफॉल्ट के बेंचमार्क SEBI के और कैसा एक्चुअल डिफॉल्ट हुआ है वो सब है। जैसे समझ लीजिए फॉर एग्जांपल यहाँ पर ट्रिपल बी की रेटिंग है तो ये 2.04 परसेंट मार्च 2020 का डेटा था जो कंपनी का वन ईयर का, और ये बढ़कर 2.40, मतलब क्या है कि मतलब पैरामीटर्स और बिगड़ रहे हैं कंपनी के। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। सिमिलरली आप यहाँ पर रेटिंग देख सकते हैं, बी की रेटिंग है फॉर एग्जांपल वन ईयर का डेटा देखेंगे तो 2.89 परसेंट मार्च 2020 में हमको देखने को मिला था। तो चीजें तो डिफॉल्ट कम होना चाहिए ना परसेंटेज, लेकिन परसेंटेज बढ़ रहा है, 3.52 परसेंट बढ़ रहा है। तो इन सब चीजों को भी SEBI ने देखा है, ऑब्जर्व किया है और उसके बाद ये निर्णय लिया है। तो मोस्टली क्या-क्या इश्यूज SEBI ने आइडेंटिफाई किए हैं, रेटिंग प्रोसेस को फॉलो नहीं किया गया है, प्रॉपर रिकॉर्ड्स को मेंटेन नहीं किया गया है, डिलेड इंफॉर्मेशन को डिसेमिनेट किया गया है, टाइमलाइन को कंप्लाई नहीं किया गया है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कुछ कुछ जगह में रहा है। ये सब कुछ इश्यूज जो है वो SEBI ने आइडेंटिफाई किए हैं। और ओवरऑल लास्ट में आप देखेंगे SEBI ने ब्रिकवर्क रेटिंग्स को यहाँ पर दिया है कि आप अपना जो बिजनेस है उसको अब आप इंडिया में कर नहीं सकते। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि हम एज एन इन्वेस्टर बहुत सारी डेट कंपनियों में भी इन्वेस्ट करते रहते हैं। Point five debt to equity, one one से ऊपर भी डेट टू इक्विटी रेशियो होता है। हम ऐसा सोचते रह जाएं कि बहुत बढ़िया रेटिंग है, ट्रिपल ए की रेटिंग है, कोई चिंता नहीं है, लेकिन अचानक से कल रेटिंग जंक हो जाती है, डी हो जाती है, और ऐसा हुआ भी है। मैं खुद जानता हूँ 2018, 2019 बहुत ही टफ टाइम रहा था इन्वेस्टर्स लोगों के लिए। अगर कोई पुराने इन्वेस्टर है तो मेरे साथ बिल्कुल एग्री कर सकता है। उस टाइम में मार्केट बहुत गिरी हुई थी। तो ये सब चीज़ें होती रहती है। एक, एक SEBI के द्वारा एक, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो मुझे लगा आपके साथ शेयर कर, मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वैल्यू मिली होगी। Thank you दोस्तों।